बात करेंगे INFO EDGE की आ, नौकरी की नौकरी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं तो आ, कुछ चीज़ों पे डिस्कशन होगा, उन पॉइंट को पहले डिस्कस कर लेते हैं। सबसे तो पहले नौकरी के जो रिजल्ट हैं वो कैसे आए हैं, सबसे पहला पॉइंट तो यही है। नंबर जो दूसरा पॉइंट होगा, मुझे क्या कैसा लगा है नौकरी का रिजल्ट, क्या मेरे व्यू हैं इसके ऊपर। नंबर तीसरा पॉइंट, जो लोगों ने खरीद रखा है, किसी ने पाँच हज़ार रुपये, किसी ने छप्पन सौ पे, किसी ने छः हज़ार पर, वो उनको क्या करना चाहिए, वो क्या कर सकते हैं, उस पर मेरा एक व्यू आएगा। चौथा, कोई नई अपॉर्चुनिटी बन रही है नहीं बन रही है, वो आएगा। और पांचवा, मंडे वाले दिन क्या भाई हो सकता है, क्या स्टॉक पे इम्पैक्ट पड़ सकता है जिस तरीके के रिजल्ट आए उसका, तो वो भी डिस्कशन होगा। तो ये पांच पॉइंट हैं जहां पे डिस्कशन होगा। और इसके अलावा Telegram channel free of cost है, यहाँ पे अगर ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएंगी एजुकेशनल वीडियो, एजुकेशनल पोस्ट, जहाँ पर आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, लर्निंग मिल जाएगी आपको। आ, ऐसे दो रुपये का स्टॉक करोड़पति बना देगा, या ये खरीद लो आपको लखपति बना देगा, ऐसी चीज़ें तो नहीं मिलेंगी, लेकिन सीखने को बहुत कुछ मिल सकता है। तो जाइए एक बार चेकआउट कर लीजिए, लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में भी मिल जाएगी, तो वहाँ से जाइए और एक बार ज्वाइन कर लीजिए, चेकआउट कर लीजिए। अच्छा लगे तो वहाँ पर जुड़ के रह सकते हैं, नहीं अच्छा लगे तो आप अपनी मर्जी के मालिक हैं, वहाँ से निकल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी बात कर लेते हैं कंपनी के जो रिजल्ट आए। तो भाई पर्सनली बताऊं, मुझे रिजल्ट काफ़ी बढ़िया, वेरी गुड रिजल्ट दिखे हैं, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट दिखे हैं। और तो ये तो मैंने अपना व्यू बता दिया, देखो पहला पॉइंट हो गया। अभी कैसे रिजल्ट आए वो उसको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। अगर रिजल्ट देखोगे तो कोई दिक्कत नहीं दिखती रिजल्ट में। बाई ऑन बाई देखोगे तो इनकम बढ़ी है, क्यू ऑन क्यू देखोगे तो भी इनकम बढ़ी है, ठीक है, ये तो हो गया। अगर बात देखोगे प्रॉफिट्स की तो प्रॉफिट भी भाई काफ़ी बढ़िया अच्छे आए हैं, कोई दिक्कत नहीं दिखती है। देखोगे नेट प्रॉफिट, ठीक है, ये हो गए। अगर आप Q one by on by देखोगे तो प्रॉफिट देख लो कितने बढ़िया बढ़े हैं। क्यू वन क्यू थोड़े से प्रॉफिट कम हुए हैं, वो क्यों कम हुए हैं उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। क्यू वन क्यू कम क्यों हुए हैं उसको भी थोड़ा सा चेकआउट करेंगे। तो भाई कम इसलिए हुए हैं क्योंकि यहाँ पे देखोगे जो एक्सेप्शनल आइटम के जो गेन है वो यहाँ पर थोड़े से इस बार कम आए हैं, जो पिछली बार काफ़ी ज़्यादा थे। उसकी वजह से आप देखोगे क्यू एन क्यू में आ, जो प्रॉफिट्स हैं वो थोड़े से आपको कम देखने को मिलेंगे। वैसे अगर देखोगे बिफोर एक्सेप्शनल आइटम और टैक्स देखोगे तो क्यू एन क्यू भी आ, जो प्रॉफिट्स है वो आपको अच्छे दिखेंगे। ये देखो हैं, अच्छे दिख रहे हैं यहाँ पे, ये क्यू एन क्यू। और मुझे तो काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखे हैं, ठीक है। आ, अभी थोड़ा सा आ, चलो रिजल्ट ही देख लेते हैं पहले थोड़ा एक बार और सही तरीके से, ठीक है, ये देख लो, ठीक है, ये हो गए भाई रिजल्ट। नेट सेल्स इतनी बड़ी है पंद्रह परसेंट के आसपास, ये है भाई क्यू एन क्यू, ठीक है। और जो नेट प्रॉफिट है ये इतना थोड़ा सा कम होके आया है, जो मैंने बता दिया क्यों कम हुआ है वो भी मैंने बता दिया था रीजन, ठीक है। बाकी बाई ऑन बाई देखोगे तो भाई धमाकेदार है, बाई ऑन बाई पचास परसेंट के आसपास देख सकते हो, जो सेल्स है वो बढ़ी है और प्रॉफिट आपको देखोगे पाँच सौ सतहत्तर परसेंट के आसपास बढ़ा है। तो ये तो हो गया सीन। चलो अब बात कर लेते हैं क्या क्या भाई कमेंट्री हुई है, क्या और चीज़ें हैं वो देख लेते हैं, ठीक है। ये तो रिजल्ट हो गए। पहले तो भाई इनकी सब्साइडरी देख लो, इतनी सारी अब सब्साइडरी हैं इनकी, INFO EDGE वालों की ये हैं भाई, आ, जीवन साथी, नौकरी, स्मार्ट वेब स्टार्टअप, मतलब बहुत सारी हैं, तो आप देख ही लेना, ठीक है। ये तो इनकी सब्सिडरी हो गई। इसके अलावा देखोगे तो किन किन में इनने पैसा लगा रखा है, जैसे आपको पता ही है ये लोग पैसा लगाते हैं जो कंपनियों में, स्टार्टअप में, तो इतने सारे जो स्टार्टअप हैं इनका पैसा लग रखा है इनमें, ठीक है। तो यही है इनका काफ़ी बढ़िया बिजनेस दिखता है मुझे तो भाई, काफ़ी कोई दिक्कत दिखती नहीं है। आ, बात करेंगे हाँ, बिलिंग की, तो काफ़ी इन्होंने जो कमेंट्री की वो अच्छी है, की हाईलाइट वो देख लेते हैं थोड़ी। तो देख सकते हैं for the quarter ended December thirty one two thousand billing record quarter three billing at four sixty eight point one crore up fifty eight percent Y on Y. तो यहाँ पर भी देखोगे काफ़ी बढ़िया अच्छी बढ़त है। इसके बाद देखोगे रिक्रूटमेंट सोल्यूशन में, रिक्रूटमेंट सोल्यूशन में देखोगे billing at three seventy five crore Y on Y देखोगे एट्टी परसेंट की ग्रोथ दिखेगी आपको। इसके अलावा अगर आप देखोगे 99 एकर्स जो इनका एक और भी है, उस पर देखोगे बिलिंग एट 61.4 करोड़ जो कि है 17 परसेंट बाई ऑन बाई। और शिक्षा डॉट कॉम में बिलिंग एट 25.7 करोड़ जो बाई ऑन बाई है 51 परसेंट के आसपास। तो काफ़ी बढ़िया इनकी जो कमेंट्री है, काफ़ी बढ़िया जो इनके आप देखोगे आ, और जो सेगमेंट के रिजल्ट हैं काफ़ी बढ़िया दिखेंगे आपको। इसके अलावा आप देखोगे एबिटा भी बड़ा है 113 परसेंट के आसपास बाई ऑन बाई। और इसकी इनकी कमेंट्री की हाईलाइट देखोगे तो इनके जो हाँ मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, एमडी हैं, उनने क्या कहा वो भी देख लेते हैं। सिंस आवर आईपीओ 15 साल पहले हमारा आईपीओ लिस्ट हुआ था और IT hiring has never been as bullish as now and it shows no signs of slowing down. Non IT hiring is picking up as well and so far Omicron has not impacted business. तो इनका कहना है जिस तरीके से आईटी हायरिंग बढ़ी है पिछले 15 साल में जब से हमारा आईपीओ तब से बहुत बढ़ी है और ये आने वाले टाइम में भी ऐसे कोई स्लो डाउन होने वाली नहीं और नॉन आईटी हायरिंग भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। तो इससे इनके भाई जो स्टॉक है काफ़ी बढ़िया चल सकता है और चल सकता है और कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है ओमिक्रॉन का, इन्होंने देख पहले ही बता दिया है। और this is the uh, third quarter uh, in, in a row that the business stellar billing growth and great momentum, particularly in the recruitment business. The sustained focus on the growing efficiency and investing to for future is reflected in our swelling billing and cash profit. तो कमेंट्री भी काफ़ी बढ़िया की है और बता भी रहे हैं काफ़ी अच्छा चल रहा है। अब चार्ट पे बात करेंगे तो अभी के लिए देखो पहले मैंने क्या बताया था, क्या क्या बात करेंगे, जो ऊपर वाले हैं उनका कर, कर सकते हैं। मुझे तो भाई काफ़ी बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल पे दिख रहा है। अगर, अगर आपने ऊपर कहीं खरीदा तो अब यहाँ पर आप कर सकते हैं, क्या कहते हैं, एवरेजिंग। और ये तो हो गई बात उनके लिए जो ऊपर वाले हैं। बाकी नई काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, कोई भी नई एंट्री लेना चाहे तो सीएमपी के आसपास ले सकता है। मुझे तो भाई कहीं कोई से भी कोई दिक्कत नहीं दिखती, इतने बढ़िया रिजल्ट आए हैं और इतना मतलब आ, डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं दिखती। बेशक यहाँ से गिर जाए चार हज़ार पे और ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं दिखती। तो जा सकते हैं। और मंडे को अगर मैं अपना व्यू बताऊं तो मुझे लगता है मंडे को तेजी आ सकती है इसमें नौकरी में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इंट्राडे करने चले जाएं। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप करना चाहते हैं तो बहुत ही बढ़िया प्राइस चल रहा है, तो आप जरूर एक्युमुलेट कर सकते हैं। बाकी मैंने ऊपर वालों को बता रखा है, यहाँ पर कर सकते हैं थोड़ा सा एवरेजिंग। तो दोनों ही चीज़ें बता दी। मैं तो थोड़ा सा वेट कर रहा था कि भाई यहाँ पर कुछ कंसोलिडेशन हो तब मैं एवरेजिंग करूँ, लेकिन जिस तरीके के रिजल्ट आए हैं तो यहाँ पर एवरेजिंग की जा सकती है, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं दिखती है। और आने वाले टाइम में ये भागता हुआ दिखेगा आपको। हो सकता है मंडे को ना भागे तो बजट के बाद भागे, लेकिन भागते हुए दिखेगा। तो देखो मैंने अपने व्यू मोटे मोटे बता दिए हैं। मुझे पहले भी इन्फो एज पसंद थी, जब ये गिर रही थी तब भी पसंद थी। मैंने कहा था आपको ऊपर जब भी प्राइसेस पे हैं लॉस बुक नहीं करना है, और चाहे ये भागे तब भी मुझे पसंद रहेगा। मेरे व्यू सेम रहते हैं, ऐसा नहीं एक क्वार्टर के रिजल्ट खराब हो जाए तो मैं अपना व्यू बदल दूं, तो वो मैं चेंज नहीं करता हूं जब तक कोई मैनेजमेंट का इशू ना हो, जब तक लगातार पाँच छः दस क्वार्टर के रिजल्ट खराब ना हो। जैसे मैंने अपना व्यू चेंज किया H D F C A M C पे, काफ़ी दिनों से लगातार सा चल रहा है। और इसके अलावा आप देखोगे आई जी एल भी है वन ऑफ द जो अभी के लिए कुछ परफॉर्मेंस नहीं है लगातार कई क्वार्टरों से, तो उनमें थोड़ा सा मैंने एक्शन मतलब एक्शन लेने की सोच रहा हूँ अगेन। लेकिन जो एक क्वार्टर के हिसाब से मैं, मैं किसी पे परसेप्शन नहीं बना लेता हूँ कि ये ख़राब हो गया, तो ये चीज़ें हैं। बाकी इन द एंड आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, फाइनेंशियल एडवाइस पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो। सुननी सबकी करनी अपने चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।